तो हे नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत करता है आप सभी का हमारे आपको चानल पर एट मिक्स माशा करता है आप पूर आपके पेट सेल दी होंगे तो दोस्तों देसे मैंने पहला पाट बनाया था कि समर में कैसे टेक केर करें अपने डॉक की तो सभी लोगों को ज जरू देखना आपको बहुत यूसपूल आज की वीडियो होने वाली है तो दोस्तों ऐसी वीडियो के लिए अभी तक अपने हमारे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरू किजेगा और बेल नोटिफिशन जरू से होन किजेगा ताकि जब भी हम नही तो दोस्तों अभी तक आपने मुझे इंस्टा पर फॉलो नहीं किया तो इंस्टा पर फॉलो कर सकते लिंक आपको डिस्रिप्सिन मिल जाएगी तो जैसे कि हमने पार्ट वन में बहुत कुछ आपको बताया था तो दोस्तों पार्ट टू में आपको और भी जानने को तो दोस्तों उसके करन क्या होता है कि अगर जिसी धूप पड़ जाती है तो दोस्तों प्रॉब्लम आती है क्योंकि उसको पाव जलने लगते तो आपको क्या करना है कि मॉर्णिंग में आप कम से कम 8 बजे से पहले उसको जल्दी से वाक पे लिए ले जाना है तो ज्यादा अ सकता है उसके पाव जल सकते तो उस इसको प्रॉब्लम भी हो सकती है तो तो सबस्तों इसको पयले नेशत कारण है वाक दो अपकी ड़ा वो तो बोड़नेव होती होती है दोस्तो आप शाम के टाइम या सुबे टाइम उसको नली के थूद उसको पाने डाल सकते या उसे नहला सकते तो ज्यादा अच्छा रहेगा बट एक ध्यान रखेगा ज्यादा थंडा पानी बरफ़ला पानी मट डालेगा इसके कर उनको जटका लग सकता है बॉडी के उपर ज्यादा थंडा पानी मत उसकी जेगा नॉर्माल जो सा थंडा पानी आता है दूस्तो वह आप यूज करें और दोस्तो आप पाई पिर नली के तुर डालें च्छा रहेगा क्योंकि उनको ज्यादा अफ्या भी लगीगा पानी से खेलने के लिए दोस्तों को काफी अच्छ दोस्तों काफी अच्छा रहेगा कि उनके बोड़े के टेमप्राइजर अपने आप कम होगा थोड़ा सा उनको खेलने के लिए भी काफी अच्छा लगेगा तो ध्यान रखेगा जहां पर इसे शो होते हैं जहां पर डॉक को जोस्तों वाटर पूल में या फिर वह जहां पर ज़रूर जाईएगा अपने डॉक को ले जाकि फिर आप घर में अगर आपके पास बाट टप वह बड़ा सा तो वहां पर डॉक को जरूर नहीं लाएगा क्योंकि उनको बहुत ही अच्छा लगेगा गर्मियों में फिर नेक्स पॉइंट हो है कि दोस्तों आप चार बजए और दोस्तों धेन रखना आपको रेगुलर आइस्क्रीम नहीं देना है एक दिन या फिर दो दिन छोड़के आप उसे दे सकते ज्यादा अच्छा रहेगा क्योंकि उनके शरुर में थंडग बनी रहेगे और उनको अच्छा भी लगेगा क्योंकि शाम को चार या पांच ब उसे जो आइस्क्रीम दे सकते हो तो काफी अच्छा रहेगा और फ्रेंट जो हमारा नेक्स पॉइंट है वह है कि दोस्तों अगर आप कभी कबार बाडॉक को बहार रखते या फिर दोस्तों उनको ज्यादा गर्मी लगने के कारण दोस्तों बीमार पढ़ सकते तो खाना ख खा रहा और गुम्सम बेठा है जितने अक्टिव है उतने अक्टिव लगनी रहा रोज की तरह दोस्तों तुरंत ही आप शिक अप करने जरूर जाए और डॉक्टर की राय लेकि कि आखिर इसको क्या हुआ तो फ्रेंट जो हमारा नेक्स की दूस्तों क्या होता है कि आप छ करना उसको ज़्यादा गरम नहीं लगेगी और दोस्तों उसका जो पंजे होते जल्दी से लाल भी नहीं होंगे क्युक्त्र क्योंकि गर्मी में उसको जिसके कराद उसको ज्यादा धूपनी रहेगी जादा धूप करने गरमी के जादा मी को श्कुन का कैंसर हो सकता है टो फ्रेंड इसके लिए अप संस्क्रीम खरीड सकते आपको मार्केक्त में फिर डॉकशमर मिल जाएक कर या फिर पाव पे या फिर गले के वहां पर आपको उसको लगाना है जिसके कारण दोस्तों उसको ज्यादा अच्छा रहेगा और दूप से बचने में उसको मदद होगी और फ्रेंड एक बात का ध्यान रखेगा जिंक ऑक्साइड वाले संस्क्रीम आप ना यूज़ करें और अग्यों सब्सक्राइब नियुक्त जरूर को किजेगा और आपको कैसी व्यडियो लगी मुझे कमेंट सेक्षिन में जरूर बताइएगा तो दोस्तों मिलते हैं इसी इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ थैंक यू फॉर वाचिंग